फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे धनिया की पंजीरी, जिसे कि हम Janmashtami पर कृष्ण जी के प्रसाद के लिए बनाते हैं और ये अवश्य से ही बनाई जाती है। तो आज मैं आपके साथ इसका बहुत ही आसान तरीका शेयर कर रही हूँ और साथ ही में ये बहुत ही tasty भी लगती है, तो आप एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर मैंने आधा कप के बराबर धनिया लिया है, साबुत धनिया। अगर आपके पास साबुत धनिया ना हो तो आप पाउडर भी ले सकते हैं, बट साबुत धनिया का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो इस तरीके से हमें हल्का सा रोस्ट करना है। जब आप इसे रोस्ट करेंगे ना तो हल्की हल्की खुशबू आने लगेगी, तभी आपको गैस का फ्लेम बंद करके और इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। अब यहाँ पर मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लूँगी, जिनको मैंने जो इमाम दस्ता होता है ना उसमें कूट लिया था थोड़ा थोड़ा। तो मैंने यहाँ पर पाँच से छः बादाम लिए हैं और इतने ही काजू लिए हैं और लगभग दो चम्मच मैं कसा हुआ नारियल लूँगी, जो कि ड्राई नारियल है, और दो ही चम्मच जो खरबूजे के बीज है ना मेंगी के, वो लूँगी। तो इसमें पांच तरह की मेवाएँ डलती हैं। तो अगर आप खरबूजे के बीज ना चाहें तो अखरोट या पिस्ता कुछ भी मिला सकते हैं। और साथ में मैंने यहाँ पर किशमिश का यूज़ किया है और हम यहाँ पर इलायची पाउडर भी डालेंगे। अब इनको हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, जिससे इनके अंदर कोई भी नमी हो वो निकल जाए और उसके बाद इनको भी हम एक तरफ ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ पर अगर आपको मेरी वीडियोस हेल्पफुल लगती हैं या अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और एक लाइक ज़रूर से करके जाएं। तो यहाँ पर जो धनिया था वो ठंडा हो गया है और हमने उसको पीस लिया है। अब जितना धनिया है उतना ही क्वांटिटी में हम बूरा लेंगे। अगर आपके पास बूरा नहीं हो तो आप चीनी को पीस लें और उसका यूज़ कर लें। और यहाँ पर जो ड्राई फ्रूट्स थे वो भी ठंडे हो गए हैं, तभी हमने इसमें मिक्स किए हैं। और साथ में हम एक चम्मच घी इसमें डाल देंगे। अगर आप चाहें तो घी को अवॉइड भी कर सकते हैं, बट अगर डालते हैं तो टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और साथ में इसमें एक हल्की हल्की बाइंडिंग सी हो जाती है, जिससे ये खाने में बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं लगता है। और देखिए यहाँ पर ये बनकर तैयार है, तो आप इसे ज़रूर से बनाएं, क्योंकि इसका जो प्रसाद है वो कृष्ण जी को ज़रूर से लगता है और उन्हें ये बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है। साथ में आप अगर पंचमेवा पाक बनाना चाहते हैं तो मैं उनकी recipe अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं कि हम प्रसाद के लिए Janmashtami पर क्या-क्या बना सकते हैं। और यहाँ देखिए स्पून से अच्छे से मिल नहीं रहा था, तो आप इसे जैसे चूरमा मिलाते हैं ना उस तरीके से फिंगर से मिला लें, तो ये बहुत ही अच्छे से होगा। और जो घी है ना वो एक एक कड़ पर लग जाएगा ना, तो उसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो लीजिए ये बनकर तैयार है, आप टेस्ट कीजिए, इसका प्रसाद लगाइए। और जय श्री कृष्ण। आप सभी को Janmashtami की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो चलिए मिलते हैं अपनी और नई वीडियो के साथ। Bye bye.